एक्सप्लेनर भैया का आप सभी को प्रणाम, जय हिंद दोस्तों। बहुत खुशखबरी है, मतलब मजा आ गया ये सब खबर सुन के कि भारत आगे आगे, दुनिया उसके पीछे पीछे। देखिए, इंडिया की ग्रोथ होगी तो आपकी मेरी भी ग्रोथ होगी, आप इस बात को समझिएगा। अगले पांच साल, अगले दस साल में अगर भारत इसी स्पीड से ऐसे ही ऊंचाई करता रहेगा तो आपकी भी ग्रोथ होगी, हमारी भी ग्रोथ होगी, ढेर सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज आएंगी, ढेर सारा मौका मिलेगा आपको, हमारी जो इकोनॉमी होगी वो डेवलप होगी, बाहर से पैसे आएंगे भारत में और एक अच्छी फिर से सोने की चिड़िया हम कह सकते हैं और मज़ा आएगा, मतलब काम करने में मज़ा आएगा। भारत आ, का हर लेवल पर नाम हो रहा है। अब देखिए, जैसे ये न्यूज़ है कि BHARAT की Record-Breaking GDP world number one, world number one पे, मतलब कि जिस स्पीड से भारत की Q4 में जीडीपी उछाल की है, पूरे World में Q4 में किसी ने नहीं किया है जिस तरीके से भारत ने किया है। एक बार हेडफोन लगा लीजिए, बात दिल तक आएगी और दिमाग तक पहुंचेगी, समझ में आ जाएगा डिटेल से, ठीक है। कई सारे देशों को पछाड़ दिया है। क्या है सफलता का राज, अब मैं आपको बताता हूं। अगर इस वीडियो को आप देख रहे हो तो आपको यह पता ही होगा कि जीडीपी क्या होता है। अगर नहीं पता तो भैया आपको बता देंगे, छोटा सा बस बस जरा सा मैं आपको मतलब जीडीपी, ताकि आप समझ में आ जाए जीडीपी क्या होता है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ग्रॉस मतलब कि इंडिया के टेरिटरी के अंदर, इंडिया के ऑफिशियल टेरिटरी के अंदर, बाउंड्रीज के अंदर जो डोमेस्टिक, डोमेस्टिक मतलब जो प्रोडक्शन, घरेलू प्रोडक्शन हो रहा है, उस प्रोडक्शन से निकल के जो प्रोडक्ट बन रहा है, जो कंज्यूमर कंज्यूम कर रहे हैं, आप और मैं, ठीक है, वो होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। और पूरे भारत में कहीं दूध बन रहा है, कहीं चमड़ा बन रहा है, कहीं पे मिठाई बन रही है, कहीं पे मशीन बन रही है, कहीं पे रॉकेट बन रहा है, कहीं कुछ बन रहा है, है ना। तो पूरे भारत में जो प्रोडक्शन हो रही है, जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वो होने के बाद जो कंज्यूम कर रहे हैं, जो प्रोड्यूस करके कंज्यूमर कंज्यूम कर रहे हैं, वो होता है ओवरऑल ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। सीधी सीधी बात यह है कि जितना ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग, जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा हमारे देश में, हमारा देश उतना ज्यादा हमारा जो जनता है वो कंज्यूम करेगी, बाहर से लोग नहीं लेंगे। ऑलराइट, अभी भी आप मार्केट में जाते हो तो कहीं-कहीं आपको अमेरिका का एप्पल, पता नहीं कहां-कहां का एप्पल ले आके बेचते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ वो एप्पल सही नहीं हो रहा है, उस प्रकार का नहीं हो रहा है, उस टाइप का नहीं हो रहा है, तो लोग एप्पल मंगाते हैं। बहुत सारा सामान बाहर से आता है, तो उससे क्या होता है, प्रोड्यूस तो हमने किया नहीं, हम बस खरीद के ले आ रहे हैं। उससे क्या होता है, हमारा जो वैल्यू है वो डिग्रेड हो जा रही है, जीडीपी कोई काम ही नहीं है वहां पर, हमारा बस इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है। तो अभी क्या हो रहा है कि भारत में बहुत ज्यादा इस अच्छे स्तर पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। अभी आपने देखा ना, मैंने एक वीडियो अभी बनाया था जहां पर यह बात हमने रखी थी कि भाई जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो कितना ज्यादा तेईस फोल्ड बढ़ चुका है, तो हमें किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना, हम दे रहे हैं, ठीक है। अब थोड़ा फैक्ट्स पे आते हैं, समझ गए आप क्या होता है। अच्छा, जीडीपी दो होती है, एक होती है रियल जीडीपी और एक होती है नॉमिनल जीडीपी। कभी भी अगर आप आएगा तो रियल और नॉमिनल में फर्क नजर आएगा, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं रियल नॉमिनल क्या होता है। उससे पहले हम लोग यहां पर आते हैं, भारत आगे आगे, दुनिया उसके पीछे पीछे चलत है, ठीक। सबसे पहले हम पॉइंट यहां रखेंगे कि इंडिया का जो फाइनेंशियल ईयर, जो अभी ग्रोथ रेट 7.2 यहां पर दिख रहा है, ओके, इसको हम लोग रेड से हाईलाइट कर देते हैं, 7.2, ठीक। तो ये आपको मैप दिख रहा होगा, ये क्या है, इंडियन इकोनॉमी का एक स्नैपशॉट है जहां पर हमने ये इकोनॉमिक ग्रोथ यानी कि ये जीडीपी अचीव की है। ये देख रहे हैं आप, हमारा जीडीपी ग्रोथ जो है 2019 में 3.7 था, 6.6 माइनस में चला गया था कोविड टाइम पे, फिर उसके बाद 8.7 हुआ और आज के टाइम पे एक एवरेज जो है 6.8, जो कि जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स होते हैं उन्होंने 6.8 बताया है, और ओवरऑल जो रियल जीडीपी है वो 6.8 बताया है। हालांकि कई जगह से आंकड़े आ रहे हैं, 7 is the average nominal amount, 7 या 7.2 जो हमारा रियल जीडीपी है इस टाइम पे। रियल जीडीपी मतलब कि जो रियल प्रोडक्शन है, जो कि वैल्यू जैसे खरीदा गया है, दाम बढ़ा के वाला सिस्टम नहीं है। Real GDP is the actual production, वहां से प्रोड्यूस हुआ है और कंज्यूमर ने उसको खरीदा है, ठीक है। ये देखिए फिजिकल डेफिसिट, फिजिकल डेफिसिट इस बार बहुत कम हुआ है 2019-20 के और इसके कंपैरिजन में। फिजिकल डेफिसिट का क्या मतलब होता है कि टोटल इंडिया का रेवेन्यू कितना जनरेट हुआ है माइनस कितना एक्सपेंडिचर, मतलब कि भाई हम इतना जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, revenue, sales tax, income tax, GST से, और एक्सपेंडिचर कितना हुआ है, ठीक है। तो अभी 6.4 है, मतलब कि फिजिकल डेफिसिट कम है, कभी जीरो पे नहीं होता है, हमेशा ऊपर ही रहता है क्योंकि खर्चे ज्यादा हैं हमारे, एक्सपेंडिचर ज्यादा है हमारे, ठीक है। चलिए अब इस डेटा पे हम लोग आते हैं। इंडियन इकोनॉमी जो है 7.2% पे फाइनेंशियल ईयर जो खत्म हुआ है मार्च पे वो ग्रो की है। भारत को भी अंदाजा नहीं था यार कि यार इतना हो जाएगा। वो कहते हैं ना कि कर्म करते चलो, फल की चिंता आपके हक में नहीं है, है ना। फल की चिंता मत करो, फल की अपेक्षा मत करो, चिंता तो करो, अपेक्षा मत करो, ठीक है। चलो अब इसमें क्या हुआ, 6.1% इससे पहले वाले में था, तो जो Ministry of Statistic and Programme Implementation shows, UPSC के लिए एक सवाल यहां बनता है कि ये आंकड़ा सरकार द्वारा कौन से मिनिस्ट्री द्वारा आता है, तो आप क्या कहोगे? Ministry and Ministry of Statistics and Programme Implementation show, ठीक है। The official estimate of the government जो है वो सात परसेंट है, मैंने आपको बता दिया है। लेकिन जो ग्रोथ प्रोजेक्शन है, जो इकोनॉमिस्ट हमारे बता रहे हैं, वो सिक्स पॉइंट एट, वो मैंने आपको बता दिया है। और इंडियाज ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है उसकी और the final value of goods and services produced within the borders, यही है जो मीनिंग है ना जीडीपी की, वो यही मीनिंग है कि जीडीपी का मतलब ये होता है कि कोई भी ऐसा डोमेस्टिक प्रोडक्ट, आलू हो गया या, या कुछ आप साबुन शैम्पू बना रहे हो, चाय बना रहे हो, उसको बनाने के बाद जो हमारा एंड प्रोडक्ट हो गया, चाय जो हो गई, वो उसकी फाइनल वैल्यू क्या है। मान लीजिए सौ रुपए की आप एक चाय दे रहे हैं, चाय में पीने के बाद आप खरीद रहे हो, तो वो एक वैल्यू हो गई, ठीक है। And services produce within its border throughout the year. तो पहले था हमारा ये एक सौ साठ, मतलब एक सौ साठ लाख चार छह हजार चार सौ पच्चीस करोड़, और अब ये है one four nine two five, ठीक है। तो ग्रो हुआ है मैसिवली। साथ ही साथ अब हम बात करेंगे, नरेंद्र मोदी जी ने ट्वीट करके ये बताया था कि भाई ऐसा है, इन्होंने अभी इकतीस मई को ही ट्वीट किया है। क्या किया है भाई कि दो हज़ार बाईस तेईस का जीडीपी ग्रोथ जो है वो दिखाता है कि भारत की जो इकोनॉमी है कितनी रेजिलिएंट है, कितनी लचीली है और अपने सेक्टर्स पे कितना भरोसा रखती है, है ना। साथ में बताया कि बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस रहा है हमारे पूरे के पूरे सेक्टर में, पॉजिटिविटी झलक रही है और जो मैक्रो इकोनॉमिक्स इंडिकेटर हैं उन्होंने तो और भी अच्छा परफॉर्म किया है। Promising trajectory of our economy and tenacity of our people. तो पीएम मोदी ने काफी पॉजिटिव चीजें दिखाई हैं। ये जो ग्राफ देख रहे हैं आप, ये ग्राफ आपके लिए बहुत रेलेवेंट है। इनफैक्ट आप मेंस में ना अपने ये ग्राफ क्रिएट कर सकते हैं अगर कुछ ऐसा आता है क्वेश्चन तो। अब क्या ग्राफ कहता है भाई कि the number one economy as shown in the figure is the USA. ये यूएसए है, ये चाइना, ये जापान, जर्मनी और भारत। देखिए भारत और जर्मनी में बहुत ज्यादा फर्क नहीं दिखा रहा है। जर्मनी एक लौती कंट्री है यूरोपियन यूनियन की जो कि टॉप फाइव में है और जल्द ही अगर और होगा भी ऐसे, क्योंकि जर्मनी में जो है वो रिसेशन, जीडीपी बहुत लो है, रिसेशन आने वाला है, प्रोडक्शन बहुत कम हो रही है, क्योंकि जब से आ, ये यूक्रेन वाला मसला हुआ है, यूक्रेन रशिया वाला मसला हुआ है, तब से यूरोप को बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तेल वेल सब इंपोर्ट करना पड़ा, बहुत बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो प्रोडक्शन बहुत कम हो रही है, मैन्युफैक्चरिंग कम हो रही है, इस वजह से इनकी जीडीपी और डाउन हो रही है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं इंडिया के बगल में यूके है, लेकिन कहा जाता है दोस्तों कि यूके की जीडीपी ज्यादा अच्छी है एज कंपेयर टू इंडिया। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, आपके घर में कितने लोग हैं? दस लोग। मान लीजिए कि दस लोग आपके घर में हैं और आपके घर का खर्चा लगभग महीने का आपको पचास हज़ार आता है, तो पचास हज़ार कमाई में दस लोग खाते हैं। वहीं पे दूसरे घर में मान लीजिए आपके सामने वाला घर है, वहां पे पचास हज़ार की कमाई है, लेकिन वहां पे चार लोग खाते हैं, तो कौन अच्छे से रहेगा? ऑब्वियसली वो चार लोग अच्छे से रहेंगे, उनकी सिचुएशन और वर्क लाइफ बैलेंस और सब कुछ अच्छे से रहेगा। यही चीज़ है इंडिया और यूके में भी, यूनाइटेड किंगडम में भी। यूके कहता है या फिर वर्ल्ड बैंक कहती है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम आईएमएफ भी कहता है कि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जीडीपी तो अच्छी है हमारी, लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो पॉपुलेशन ज़्यादा होने की बजाय हमारा जो सस्टेनेबिलिटी है, मतलब जो पर कैपिटा इनकम है, वो कम हो जाता है। तो पर कैपिटा इनकम भारत का लगभग उन्नीस सौ या दो हज़ार रुपये है, वहीं यूके का पर कैपिटा इनकम लगभग चालीस हज़ार रुपये है। समझ में आ रही है बात? तो पॉपुलेशन की वजह से हम लोग थोड़ा सा वजह पीछे हैं यूके के, अदरवाइज हम उससे आगे हैं यूके से। और यही हाल जर्मनी का होने वाला है। जल्द ही जल्द ही हम लोग टॉप फाइव में होंगे और ये मतलब दिख रहा है और फिंगर्स क्रॉस्ड होगा भी, ठीक है। चाइनीज इकोनॉमी भाई एडवांस हुई थी 4.5 पे, मतलब ये मैं आपको पढ़ाने नहीं वाला, मैं बस ये बताने वाला हूं जो Q4 है ना, जो जनवरी फरवरी मार्च वाला जो क्वार्टर है, उसमें कोई भी ऐसी वर्ल्ड की इकोनॉमी नहीं है जो कि भारत से ज्यादा ग्रो की है, ये आंकड़े बता रहे हैं, ठीक है। साइमल्टेनियसली जो जर्मनी की बात हो रही है ना, तो जर्मनी जो है ये रिवाइज फिगर इंडिकेट करता है सेकंड कंसेक्यूटिव उसके डिक्लाइन का, क्योंकि Europe largest economy into recessions due to persistence high pricing and surge in borrowing cost. Alright, ठीक। अब ये देखिए, आप ये आंकड़े आपको दिख रहे होंगे, ये हमने विकिपीडिया से निकाला है। सो, ये कंट्रीज हैं, ये रीजन उनके हैं, कौन से रीजन में आता है, ये एस्टिमेटेड है आईएमएफ द्वारा और ये एस्टिमेटेड वर्ल्ड बैंक द्वारा, ठीक है, और ये यूनाइटेड नेशंस। सो बेसिकली इसमें बात ये हुई है कि आईएमएफ वर्ल्ड बैंक दोनों ही एक्सपेक्टेड जो ग्रॉस हमारा एस्टिमेट है ना, वो बता रहा है। आपको ध्यान में देखिए, यहां पे भारत लिखा है, भारत को three seven three six eight eight two, वहीं पे अगर हम वर्ल्ड बैंक को एस्टिमेट करें तो इसकी इकोनॉमी भारत को थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है। आपको दिख रहा होगा thirty seven lakh thirty six thousand eight eight two, इसमें thirty one lakh seventy three thousand three nine eight. ये डिफरेंस क्यों है? डिफरेंस इसलिए आता है क्योंकि ये हर सेक्टर में होगा, चाहे वो अमेरिका, चाइना, जापान, ये सब में होगा, क्योंकि आईएमएफ जो है वो होलिस्टिकली एक एस्टिमेट बनाता है, अगले पांच साल तक एक एस्टिमेट बना के यहां पर वो फिगर रख देता है, ठीक है। तो यहां पर हम समझते हैं, now it is evident from this figures कि भाई India is the fastest economy in top five economies of the world. Bottom तो छोड़ ही दीजिए। 7.2 ग्रोथ मेक्स इंडिया जो है capable of overtaking Germany of nominal GDP in the upcoming years, not the real GDP, nominal GDP, ठीक है।
Alright, nominal GDP. So the third biggest economy of the world, Japan is also showing a steady growth, है ना। जापान भी ऑलरेडी है यहाँ पर स्टेडी ग्रोथ है, क्योंकि यहाँ पे रिसेशन नहीं है, यहाँ पे अभी रेज-, मतलब रेजिलिएंट है मामला, ठीक है। चाइना में भी अच्छा है, चाइना तो खैर बहुत ही अच्छा है, हम बहुत पीछे हैं चाइना से, बहुत ज़्यादा पीछे हैं, यूएस से भी हम पीछे हैं, लेकिन इन लोगों को मेंटेन करना बहुत बड़ा समस्या है, मेंटेन करना बहुत बड़ा समस्या है, और हम तो ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। Chinese economy is the only economy alongside India which showing some sign of good but still lag behind India. USA economy again struggling, वो अपने भाई जो अभी वहाँ पे पॉल्यूशंस वगैरह, कई सारे सिचुएशंस से जूझ रही है। Overall India is best chance to achieve ambitions. 2025 तक ये है कि भारत जो है वो, अ, टॉप पर पहुंचे, और at least not top, at least top 5 तक आ जाए, ठीक है। इसके बारे में इकोनॉमिस्ट ने भी बहुत तारीफ की है BHARAT की, क्योंकि इसकी जो क्यू फोर की जीडीपी है वो काफ़ी ज़्यादा, अ, प्रोडक्टिव है, एफिशिएंट है। तो अपने आप इकोनॉमी के जीएस पेपर, अ, 3 में भी इसको मेंशन कर सकते हैं आप, अ, इसके बारे में, जीडीपी के बारे में, ठीक है। लेकिन हमें यह भी देखना है कि रॉकी टेरेन आगे भी अहेड है, अ, आने वाले टाइम पे जो क्यू वन अब से स्टार्ट होगा, क्यू टू स्टार्ट होगा, हमें मतलब अन-, वो नहीं होना कि हाँ भाई ओवर कॉन्फिडेंट हम हो गए, ठीक है। India GDP beats expectation, this is what market experts have to say. India की जो जीडीपी है वो ये सारी बातें न्यूज चैनल्स द्वारा, मिंट द्वारा बताई गई हैं, and which is true, which is no doubt it's true. Guardian कहा है कि भाई जर्मनी की इकोनॉमी रिसेशन के बाद जो है वो उसके दाम बढ़ेंगे। देखिए जब भी मंदी आती है तो, अ, प्रोडक्शन नहीं होता है, आपको चीज़ें आसानी से नहीं मिलती हैं, तो मार्केट क्या है, खर्चा कम करेंगे लोग, प्रोड्यूस भी कम करेंगे लोग, क्योंकि मटेरियल कम होगा, मटेरियल कम होगा तो प्रोडक्शन कम होगी, प्रोडक्शन कम होगा तो चीज़ों का दाम बढ़ेगा, जब चीज़ों का दाम बढ़ेगा तो लोगों की जो बाइंग कैपेसिटी होगी वो कम होगी, क्योंकि महंगे दाम पे चीज़ें मिलेंगी, तो कंज्यूमर बाइंग कैपेसिटी और कम होते जाएगी क्योंकि रेट हाई है, तो इससे हमारी इकोनॉमी डाउन आएगी। तो यही रीज़न है, अम, यूरोप की इकोनॉमी का। Europe's economy engine is breaking down, है ना। 25 मई का है। Despite calls telling Bloomberg in January that Germ-, Germany is ride out Russia squeeze without a recession. सबसे बड़ा घातक, मतलब जो हार्ट ब्रेकिंग है जर्मनी के लिए, रशिया वाला सिचुएशन है। साथ ही साथ Germany enters recession as inflation hurts consumers, है ना। तो नो डाउट आ जाएगा भारत टॉप 5 में, 5वें नंबर पे रहेगा भारत। जर्मनी नीचे जाने वाला है अगले क्वार्टर या उसके अगले क्वार्टर में, ठीक है। UK and US poised to fall into recession as interest rates damp growth. अब यूएस यूके की जनता जो है वो भी, अ, वहां पे भी चीजें प्रॉब्लमेटिक हो रही हैं, वहां पे भी महंगाई बढ़ रही है, वहां पे भी जो क्यू, क्यू थ्री और क्यू फोर का इनका रेशियो है वो काफी ज्यादा है, ठीक है। So, uh, stubbornly India facing inflation, higher borrowing cost for poised and, um, economies of UK, ठीक है। ये टोटल आपको उम्मीद है कि थोड़ा समझ में आया होगा।
जीडीपी से रिलेटेड या फिर इन्फ्लेशन से रिलेटेड। यहाँ पे मैं आपको दोस्तों समझाना चाहता हूँ कि अगर ऐसी ही न्यूज़ आप देखना तो इसके लिए आपको अपना ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। ये क्यूआर कोड है भैया, इसे पैसे नहीं मांग रहे हैं, क्यूआर कोड को स्कैन करिए और फटाक से आपको मिल जाएगी ये daily government job alerts, daily quiz, free PDF, hand written notes, ठीक है। साथ ही साथ यूपीएससी सिविल सर्विसेज का चालू हो चुका है और ये बैच 9 जून को हमारे प्लेटफॉर्म पे आ जाएगा। उससे पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी एनरोल कर लिया है। अब कितना भी कैसा भी पेपर आएगा, प्रीलिम्स का, मेंस का, सीसैट का, हम लोग साथ में मिलकर लड़ेंगे यार, क्योंकि आपका साथ रहेगा ना तो आपका भरोसा रहेगा तो हम लोग कोशिश करेंगे अच्छे तरीके से इसको करने की, ठीक है। सो कोड यूज करिए, जय हिंद। जैसे ही आप कोड यूज करेंगे आपको इस अमाउंट में कोर्स मिल जाएगा, 80% का डिस्काउंट मिलेगा आपको और आपकी तैयारी पूरी हो सकती है। जहां पर हम लोग प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू जो पीएमआई बैच है हमारा, 1100 घंटे की प्लस क्लासेस होंगी, सिस्टमैटिक इंसाइटमेंट प्लान होगा, इंडिया की बेस्ट फैकल्टीज आपको गाइड करेंगी यार, है ना। कहीं भी कोई डाउट हो हमसे बात करिए, पूछिए। द्रोणाचार्य सेशन मतलब कि यहाँ पर one to one mentorship session होगा, है ना। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, साइनिंग ऑफ।